नमस्कार दोस्तों, mamtakirasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ palak ka sag। आप सोच रहे होंगे palak ka sag तो सभी बनाते हैं, इसमें क्या अलग है, पर आज बिल्कुल अलग तरीके से बनाएंगे और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और हेल्दी भी होगा। इसमें हम baigan का भी यूज़ करेंगे, आलू का, मटर का, methi का और soya का भी यूज़ करेंगे। पालक soya का साग बहुत ही स्वादिष्ट होता है और आजकल मार्केट में पालक, soya और methi सारी चीज़ें बहुत आसानी से मिल रही हैं। तो आप एक बार इस साग की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और यकीन मानिए अगर आप एक बार इस साग को बना लेंगे तो बार-बार आप इसे बनाएंगे। तो चलिए इस साग की रेसिपी को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगी कि सारी चीज़ों को कट कर लूँगी। तो ये देखिए मैंने लिया है methi और methi, पालक, soya मैंने सारा बराबर मात्रा में लिया है। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से छांट लेंगे, इसके डंठल को थोड़ा सा अलग करेंगे, पत्तियों को ले लेंगे और उसे लेने के बाद अच्छे से धोएंगे। जब आप साग को पहले ही धो लेते हैं तो इसके जो विटामिन्स, आयरन होते हैं वो पानी में धुल के नहीं बहते हैं और अगर आप कट करने के बाद इसे धोएंगे तो इसके सारे विटामिन्स, आयरन वगैरह पानी में धुल के निकल जाएंगे। तो मैं इसे सबसे पहले एक एक करके छांट के अलग कर लेती हूँ। इसके बाद मैं इसे अच्छे से वॉश करूँगी और उसके बाद मैं इसे कट कर लूँगी। साग को कभी भी बहुत अच्छे से धोइएगा, अगर साग में थोड़ी सी भी किरकिरी रह जाती है तो सारा साग का टेस्ट बेकार हो जाता है। तो चलिए इसे कट करने के बाद आपसे फिर से मिलती हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस सारे साग को अच्छे से धो के कट कर लिया है। तो ये देखिए पालक, soya और methi सारी चीज़ों को अच्छे से कट कर लेंगे। आप सोच रहे होंगे कि methi डालने से साग कड़वा ना हो जाए, पर बिल्कुल कड़वा नहीं होता है। मैंने baigan और आलू को भी कट कर लिया है। अब रखेंगे कढ़ाई गैस पे और इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून सरसों का तेल। आप सरसों के तेल की जगह पे जो भी तेल खाते हैं यूज़ कर सकते हैं, पर सरसों के तेल में साग बहुत ही टेस्टी बनता है। यहाँ पे थोड़ा सा तेल के गर्म होते ही मैंने जीरा डाल दिया है, चार पांच बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डाल दी है और मैंने आठ से दस लहसुन की कलियों को अच्छे से छिल के बारीक कट करके डाला है। उसके बाद हम डाल देंगे अदरक ग्रेट किया हुआ। पहले आप लहसुन को और हरी मिर्च को थोड़ा सा अच्छे से भून लीजिएगा, उसके बाद ही अदरक को डालिएगा। तो यहाँ पे देखिए सारी चीज़ों को भूनने के बाद मैं एक बड़े साइज़ का आलू बारीक कटा हुआ इसमें डाल देती हूँ और इसे डालने के बाद भी हम दो से तीन मिनट इसी तरीके से चलाते हुए भून लेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम पे रखेंगे ताकि ये जो लहसुन है, हरी मिर्च है, ये सारी चीज़ें जले ना और आलू भी इसके साथ में भुन जाए। तो बस थोड़ी देर भुनने के बाद मैं डाल देती हूँ baigan. तो baigan को भी मैंने इसी तरीके से लंबे स्लाइसों में कट कर लिया है। baigan आपको नहीं पसंद है तो स्किप कर सकते हैं, पर baigan डालने से साग बहुत ही अच्छा लगता है ये। उसके बाद देखिए baigan डालने के बाद भी मैं इसे अच्छे से भून रही हूँ। तो ये देखिए हल्का सा baigan भी सॉफ्ट हो चुका है और आलू भी। तो अब हम डालेंगे मटर। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक कटोरी मटर ली है छिलके, इसे डाल दी है। बिल्कुल फ्रेश और ताज़ा मटर है, क्योंकि सर्दियों के मौसम में मटर बिल्कुल फ्रेश मिलती है, तो आप इसे ही यूज करें।
तो ये देखिए मटर डालने के बाद भी मैं थोड़ी देर तक इसी तरीके से चलाते हुए भून लूँगी ताकि सारी चीज़ें थोड़ी सी पक जाएँ। और भुनने के बाद अब हम क्या करेंगे कि इसमें डालेंगे थोड़े से मसाले। आपको साग में बहुत ज़्यादा मसाले नहीं डालने हैं, बस थोड़े से ही डालने हैं। तो थोड़ी सी हल्दी पाउडर डाली है मैंने, उसके बाद डाल दिया है थोड़ा सा धनिया पाउडर और इसके बाद डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला। इन सारी चीज़ों को डालने के बाद अब हम इसे अच्छे से इस तरीके से चलाते हुए मसालों को भून लेंगे और गैस की फ्लेम को आपको यहाँ पे लो पे ही रखना है ताकि मसाले जले भी ना और अच्छे से भुन भी जाएं। तो इस तरीके से चलाते हुए मैंने मसालों को बहुत अच्छे से भुन लिया है और आप देख पा रहे होंगे कि हल्दी डालने की वजह से इस साग का कलर भी अच्छा आया है। अब मैं क्या करूँगी, जो सारा साग मैंने अच्छे से धो के रखा है उसे डाल देती हूँ। अभी आपको साग की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा लग रही होगी, पर धीरे धीरे जब ये पक जाता है ना तो बहुत थोड़ा सा हो जाता है। तो मैं मैं इसे इस ऊपर से इसी तरीके से भरते हुए अच्छे से साग को इसमें सेट कर लेती हूँ और इसे डालने के बाद अब मैं इसे अच्छे से चला लूँगी ताकि ये जो सारे मसाले हैं वो अच्छे से आपस में मिल जाएं। और अब मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा नमक। तो ऊपर से मैंने थोड़ा सा नमक डाला है। साग में कभी भी आप थोड़ा ही नमक डालिएगा, बहुत ज़्यादा नमक मत डालिएगा क्योंकि साग की क्वांटिटी बाद में कम हो जाती है। अगर नमक ज़्यादा डालेंगे तो नमक तेज़ हो जाएगा इसमें। तो ये देखिए इस तरीके से मैं अच्छे से चलाते हुए मिला लूँगी सारे साग को इस तरीके से। और यहाँ पे साग को अच्छे से मिला लिया है। अब मैं इसे ढक दूंगी और गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो पे कर दूंगी। और ये देखिए पाँच से छः मिनट के बाद ये जो हमारा साग है ना इस तरीके से एकदम कम हो जाता है और एकदम अच्छे से बन के तैयार हो जाता है। ये देखिए इस तरीके से। अब हम क्या करेंगे कि थोड़ा सा इसे इस तरीके से मैश कर देंगे साग को ताकि सारी चीज़ें आपस में बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएं। ये देखिए हमारा लाजवाब साग बन के तैयार है और बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी बना है। मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नई रेसिपी में। बाय बाय दोस्त।